हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Raj school help YouTube channel पर। साथियों, मैं हाजिर हूं आपके सामने एक नए वीडियो, एक नए टॉपिक के साथ। आज वीडियो में बात करेंगे अपन एक स्कूल में काम में आने वाले दस्तावेजों के बारे में। कौन सी फाइल हमें चाहिए, क्या डॉक्यूमेंट स्कूल में चाहिए, कौन से रजिस्टर हमें किस प्रकार डालने चाहिए, आज इस वीडियो में मैं यही बात करने वाला हूं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विजेंद्र सिंह और आप देख रहे हैं Raj school help YouTube channel. तो चलिए फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में कुछ नया जान लेते हैं। फ्रेंड्स, काफी स्कूल साथियों ने मुझे कमेंट किया कि सर हमें उन दस्तावेजों के बारे में बताओ जो एक स्कूल में गवर्नमेंट रूल के अनुसार हमें चाहिए। तो उनकी रिक्वेस्ट पर मैं वीडियो बना रहा हूं। नई स्कूलों को भी इसको तो फायदा होने वाला है, लेकिन साथ में जो पुरानी स्कूल हैं उनको भी इस वीडियो से काफी फायदा होने वाली, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं सभी दस्तावेजों के बारे में। तो आप भी साथियों ये देख लें कि आपके विद्यालय में कौन सा दस्तावेज नहीं है या अधूरा है। देखिए फ्रेंड्स, एक स्कूल संचालन के लिए हमें बहुत सारे दस्तावेजों की आवश्यकता होती है समय समय पर। जैसे एग्जाम की जैसे फाइलें हैं, वेतन से संबंधित हैं, जो हमारा कर्मचारी है उनसे संबंधित रजिस्टर हैं, इस प्रकार के बहुत सारे रजिस्टर और फाइल होती हैं जो हमारे एक विद्यालय का रिकॉर्ड होता है, जो हमारे विद्यालय की जान होती है। जब हमें आवश्यकता पड़ती है समय समय पर तो हम आसानी से उस फाइल या उस रजिस्टर में देख करके संबंधित जो रिकॉर्ड है वो देख सकते हैं। वैसे तो देखिए साथियों, एक विद्यालय में बहुत सारे ऐसे दस्तावेज हैं। मैं इस वीडियो में आपको जो मुख्य दस्तावेज हैं एक गवर्नमेंट रूल के अनुसार, नियम के अनुसार जो एक विद्यालय में वास्तव में ही होने चाहिए, क्योंकि इन दस्तावेजों में विद्यालय के जन्म से लेकर विद्यालय का जो भविष्य है वो छिपा हुआ होता है और ये हमारे लिए महत्वपूर्ण होता है। यदि दोस्तों मैं इस प्रकार से आपको इन दस्तावेजों, फाइलों और रजिस्टरों के बारे में बताऊंगा तो हो सकता है कि एक आज फाइल या दस्तावेज का नाम हो वो छूट सकता है। तो इसके लिए अपन मैं आपको ले चलूंगा अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर और संबंधित दस्तावेज का नाम बताऊंगा और उससे संबंधित क्या काम होते हैं वो भी सारी बातें इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलिए चलते हैं अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर और जान लेते हैं उन दस्तावेजों के बारे में जो एक विद्यालय के लिए आवश्यक है। तो चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर। तो फ्रेंड्स, अपन आ गए हैं अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर और अब हम यहाँ जानेंगे उन सभी दस्तावेज, फाइल और रजिस्टर के बारे में जो एक विद्यालय के लिए बहुत जरूरी हैं। हालांकि वीडियो है वो थोड़ी जरूर लंबी हो सकती है, लेकिन अपन हर एक टॉपिक पर और हर दस्तावेज के बारे में विस्तार से अपन जानेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। सबसे पहला आता है स्कॉलर रजिस्टर यानी एसआर। एसआर के बारे में साथियों आप सब जानते होंगे क्योंकि ये अपने विद्यालय की जान होती है और मैं ये भी जानता हूं कि आप एसआर के बारे में बखूबी से जानते हैं। लेकिन साथियों आपको मैं यहाँ बता दूं कि एसआर विद्यालय की जान तो होती है, लेकिन जब अपन एसआर में कोई चेंजमेंट करते हैं, किसी विद्यार्थी के डाटा में हमें सुधार करना है, जन्मतिथि, नाम में, पिता के नाम में, तो उसके कुछ रूल्स होते हैं, नियम होते हैं, उन्हीं के नियमों के अनुसार ही अपन चेंज कर सकते हैं, हम डायरेक्टली इसमें चेंज नहीं कर सकते हैं। एस आर एक अपने आप में बहुत बड़ा डॉक्यूमेंट है विद्यालय के लिए। अगर आप कहोगे कि एस आर के बारे में एक अलग सी वीडियो मैं बना दूँगा, अगर आप मुझे कमेंट में करोगे कि एस आर में हमें किन बातों को ध्यान में रखना चाहिए, किस प्रकार अपन आंकड़े को उसमें संधारित कर सकते हैं और क्या नियम है शिक्षा विभाग के, उन नियमों को मैं आपको बता सकता हूँ अगर अगर आप कमेंट में मुझे बताओगे तो, क्योंकि ये अपने आप में बहुत बड़ा है, इसलिए ये वीडियो भी बड़ा हो सकता है। अगर मैं यहाँ इसकी बात करूंगा तो एस आर एक दस्तावेज अपने विद्यालय का सबसे बड़ा दस्तावेज है। इसके अगर बात करें तो फिर आती है एक स्कूल डॉक्यूमेंट फाइल होती है। स्कूल डॉक्यूमेंट फाइल के अंतर्गत अपने स्कूल की जितनी भी मान्यताएं हैं उन मान्यताओं के डॉक्यूमेंट इसमें आपको एक प्रतिलिपि रख के तैयार रखनी है और जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है साथियों वो आप अपनी कहीं सुरक्षित जगह पर रखें। स्कूल के बाहर भी आप रख सकते हो, अपने घर में भी रख सकते हो, क्योंकि ओरिजिनल डॉक्यूमेंट की हमें बहुत कम जरूरत पड़ती है स्कूल में, इसलिए प्रतिलिपि की आवश्यकता पड़ती है। जब भी कोई बाहर से शिक्षा विभाग का कोई निरीक्षण दल या जांच के लिए आता है तो हम ये प्रतिलिपि दिखाकर अपने जांच करवा सकते हैं। तो ये एक स्कूल डॉक्यूमेंट फाइल है जो आपको रखनी है। इसके बाद बात करें तो छात्र उपस्थिति रजिस्टर होती है, अटेंडेंस रजिस्टर सब जानते हैं, भली भांति से आप जानते हैं कि ये होना आवश्यक है, जिसमें प्रत्येक विद्यार्थी की कक्षा वाइज हमें अटेंडेंस लेनी पड़ती है, प्रेजेंट और एब्सेंट और लेव हमें दिखानी पड़ती है, फेल और पास भी अपने रजिस्टर में दिखाना पड़ता है। लेकिन इस छात्र उपस्थिति रजिस्टर के भी कुछ रूल होते हैं अटेंडेंस लगाने के, एब्सेंट लगाने के। अगर आप वो भी चाहते हैं तो आप मुझे कॉमेंट में बताइएगा, मैं आगे बताने की कोशिश करूंगा। अगला जो डॉक्यूमेंट है वो है सोजर्नी रजिस्टर, या इसे अपन आगंतुक रजिस्टर भी बोलते हैं। जैसे गेट कीपर अपने विद्यालय पर खड़ा है, कौन हमारे विद्यालय में आया है और कौन किस समय आया है, तो वहां से पूरा इंफॉर्मेशन अपन ले सकते हैं और ये बहुत जरूरी है। हम ये पता लगा सकते हैं कि हमारे विद्यालय में आज कौन आया था, कब आया था, कहाँ से आया था, इसमें मोबाइल नंबर, उसका नाम, एड्रेस, पता, सारी इंफॉर्मेशन इसमें होती है। वैसे तो देखिए अपने विद्यालय में ध्यान रखने के लिए आजकल डिजिटल इंडिया है, सीसीटीवी कैमरे होते हैं, लेकिन देखिए अपना भारत की बात करूं तो भारत एक का संविधान लिखित संविधान है, विश्व का सबसे बड़ा, तो लिखित डॉक्यूमेंट हमारे पास होना जरूरी है। भविष्य में अपन कभी जरूरत पड़े तो इससे हम इंफॉर्मेशन जुटाने का एक सबसे बड़ा साधन है। इसके बात करें तो एक होता है डिस्पैच रजिस्टर, जो हर एक विद्यालय के लिए होना बहुत जरूरी है। साथियों यहाँ डिस्पैच रजिस्टर की अपन बात करें तो इसे जावक फाइल भी के नाम से भी अपन जानते हैं। साथियों जैसे हमारे विद्यालय से कोई भी शिक्षा विभाग को कोई डाक गई, कोई लेटर गई, पोस्ट के द्वारा, रजिस्ट्री के द्वारा गई या फिर बाई हैंड गई, तो ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमारे विद्यालय से हमें अभिभावकों को भी लेटर पोस्ट करना पड़ता है, शिक्षा विभाग को भी लेटर पोस्ट करना पड़ता है। तो ये एक डिस्पैच रजिस्टर होना चाहिए और इसके साथ ही जावक फाइल यानी डिस्पैच फाइल होनी चाहिए। इसके अंदर हमने क्या डॉक्यूमेंट कहाँ भेजा उसकी प्रतिलिपि हमें अपने रिकॉर्ड में रखने के लिए चाहिए। तो एक तो होता है डिस्पैच रजिस्टर, जिसमें उस डॉक्यूमेंट का नाम होता है और किसको दिया है, उस डिपार्टमेंट का नाम होता है, कब दिया है, कितना उस पर खर्चा आया है, वो सारी इन्फॉर्मेशन तो डिस्पैच रजिस्टर में हमें लिखनी है। और जो फाइल होती है उस फाइल में जो डॉक्यूमेंट, जो लेटर पोस्ट करें उसकी एक फोटोकॉपी या प्रतिलिपि उसमें हमें रखनी पड़ती है।
इसके अलावा बात करें अगले दस्तावेज की, तो अगला जो दस्तावेज है वो है रिसीव्ड रजिस्टर या फिर आवक फाइल के नाम से भी इसे जाना जाता है। यानी हमारे विद्यालय में बाहर से कोई भी दस्तावेज या लेटर आया हो उसमें अपन को एंट्री करनी पड़ती है, तो इसके लिए हमें एक तो रिसीव्ड रजिस्टर डालना होता है और दूसरा हमें जो फाइल होती है रिसीव्ड की वो फाइल भी डालनी पड़ती है, चाहे जो लेटर है शिक्षा विभाग से आया हो या फिर किसी अभिभावक का आया हो, किसी छात्र का आया हो या अन्य किसी डिपार्टमेंट, किसी बुक स्टोर का कहीं से भी कुछ आया हो तो उसमें हम चढ़ाते हैं। तो आगे अगर भविष्य में हमें ये जानना है कि क्या उस कंपनी से, उस संस्था से, उस विभाग से कोई लेटर हमारे विद्यालय में आया था, अगर आया है तो वो कब आया है, तो वो हम इसी फाइलों के द्वारा और इसी रजिस्टर के द्वारा अपन देखकर बताते हैं। तो साथियों, जो भी हमारे विद्यालय में डॉक्यूमेंट आते हैं उनका भी रिकॉर्ड रखना हमारे लिए बेहद जरूरी है। इसके अलावा बात करें तो एक होता है सोसाइटी का रजिस्टर होता है, अपनी संस्था की एक सोसाइटी होती है और उसका रजिस्टर होता है। सामान्यतः इसे कार्यकारिणी रजिस्टर भी बोला जाता है, जिसके अंतर्गत हम हर साल या छह महीने एक महीने में बैठकों का आयोजन करते हैं, जिसमें अपने सदस्य हैं जो सोसाइटी के, उसमें फेरबदल करना है, कुछ बदलाव करना है, उद्देश्यों में कुछ परिवर्तन करना है और एक साल की सभी बैठकों की जो उसका मूल्यांकन करना है, वो सारी बातें सोसाइटी रजिस्टर में होती हैं। तो ये भी हमारे लिए बेहद जरूरी और उपयोगी दस्तावेज है। इसके अलावा अगर अपन बात करें साथियों तो एक आता है टीचर सिग्नेचर रजिस्टर। इसके बारे में बेखूबी आप जानते होंगे, हमारे विद्यालय में जो भी अध्यापक कार्यरत हैं उनके हस्ताक्षर के लिए हमें एक टीचर सिग्नेचर रजिस्टर चाहिए या स्टाफ रजिस्टर सिग्नेचर रजिस्टर भी अपन इसको बोल सकते हैं। जो भी हमारे विद्यालय में कार्य कर रहे हैं, चाहे वो फर्स्ट सेकंड ग्रेड या फोर्थ ग्रेड, कोई भी कर्मचारी हो, एमटीएस हो या फिर कोई भी हो, उसका अपने को हस्ताक्षर करवाने के लिए ये रजिस्टर की आवश्यकता होती है। और जब हमारे विद्यालय के द्वारा पेमेंट बनाई जाती है तो इसी रजिस्टर को देखकर बनाई जाती है। यहाँ एक बात और विशेष मैं आपको बताना चाहूँगा जो प्राइवेट संस्थाएं हैं उनके लिए, क्योंकि देखिए हमारे में मेरे को ऐसा देखने में आया कि कुछ विद्यालयों में इस प्रकार के दो रजिस्टर होते हैं। एक तो विभागीय रजिस्टर होता है, एक होता है लोकल, जिसके द्वारा अपन विद्यालय में कर्मचारियों के आने जाने का समय है वो रिकॉर्ड करते हैं और उसी के आधार से अपन वेतन बनाते हैं। एक होता है विभागीय रजिस्टर, जो कि हमारे विद्यालय में कौन स्टाफ या व्यक्ति कर्मचारी नियुक्त है और उसकी सूचना हम आगे शिक्षा विभाग में देते हैं। तो आप दो भी डाल सकते हो, एक लोकल डाल सकते हो, एक ओरिजिनल। देखो ओरिजिनल जो डॉक्यूमेंट है या जो सिग्नेचर रजिस्टर उसमें सारा काम नियमों के अनुसार होता है, जबकि जो लोकल होता है उसमें नियमों के अनुसार नहीं होता है। चलिए अगले दस्तावेज की बात करते हैं। अगला आता है टीचर सैलरी रजिस्टर, इसको वेतन रजिस्टर भी बोला जाता है। जो भी हमारे विद्यालय में कर्मचारी कार्यरत हैं उनको कितनी सैलरी विद्यालय के द्वारा दी जाती है, उनका नाम लिख करके प्रति मंथ या उनको कोई एक्स्ट्रा पेमेंट दिया है या जो फिक्स है या फिर उनकी क्या सैलरी है, वो सैलरी अपन इस रजिस्टर में चढ़ाते हैं। अब देखिए साथियों, यहाँ एक विशेष बात है, जो नवीन विद्यालय हैं जिनको नहीं पता है, मैं यहाँ बता दूँ, जो सैलरी रजिस्टर होता है, जो वेतन रजिस्टर होता है, वो उसमें अगर किसी कर्मचारी की पाँच हज़ार से ज़्यादा सैलरी है तो वहाँ पर रेवेन्यू टिकट पर हमें सिग्नेचर करवाने पड़ते हैं और इसी के आधार पर हम बाद में अपने विद्यालय की जो ऑडिट है वो तैयार करते हैं, क्योंकि ये खर्चा है, हमने स्टाफ को खर्चा दिया है, उनको पेमेंट की है तो विद्यालय के खर्चा आता है इसमें। इसके बाद करें टीचर डॉक्यूमेंट की फाइल होती है। हमारे विद्यालय में जो भी कर्मचारी स्टाफ नियुक्त है उसके जो डॉक्यूमेंट होते हैं, जैसे दसवीं, बारहवीं, B A, B S C, M A, M S C, B A, B Ed, जो भी डॉक्यूमेंट हैं उनको हमें रखना पड़ता है, क्योंकि जब भी हमारे विद्यालय में निरीक्षण दल आता है, जांच के लिए आता है, तो वो डॉक्यूमेंट उनके मांग सकता है, इसलिए हमें डॉक्यूमेंट की प्रतिलिपि है वो रखनी चाहिए। इसके अलावा अगले डॉक्यूमेंट की बात करें तो टीचर ज्वाइनिंग या अपॉइंटमेंट लेटर फाइल होती है। इस फाइल के अंतर्गत जो भी हमारे विद्यालय में स्टाफ नियुक्त हैं उनको विद्यालय के द्वारा नियुक्ति पत्र दिया जाता है, तो उस नियुक्ति पत्र की एक प्रतिलिपि अपने पास होती है और एक प्रतिलिपि अगले टीचर के पास होती है। ये हमें इसकी आवश्यकता होती है, क्योंकि जब भी हमारे विद्यालय में कोई हम नई क्रमोन्नति की मान्यता लगाते हैं, माध्यम या स्थान परिवर्तन की मान्यता लगाते हैं, या फिर किसी टीचर का अनुभव प्रमाण पत्र शिक्षा विभाग से बनाते, तब इसकी हमें जरूरत पड़ती है। तो ये हमारे विद्यालय में रिकॉर्ड रखना बहुत जरूरी है। इसके अलावा बात करें तो टीचर लेव रजिस्टर होता है। मान लीजिए कोई टीचर या विद्यालय का स्टाफ या कर्मचारी छुट्टी लेता है तो इस रजिस्टर में छुट्टी का जो कारण है वो दर्शाया जाता है और कौन सा कर्मचारी कब से कहाँ तक वो छुट्टी पर है, लेव पर है, तो वो भी हमें रिकॉर्ड रखना पड़ता है। इसके अलावा बात करें तो टीचर रिटायर्ड फाइल होती है। वैसे अगर बात करें अपन प्राइवेट संस्थाओं की, तो प्राइवेट संस्थाओं में देखिए एक गवर्नमेंट रूल के हिसाब से ही टीचर की ज्वाइनिंग होती है और उसी के हिसाब से उसका रिटायर्ड होता है। हालाँकि अपने गवर्नमेंट या प्राइवेट प्राइवेट विद्यालयों की अगर मैं बात करूं तो यहाँ कोई टीचर स्थायी नहीं होता है, अस्थायी तौर पर होता है। इसलिए अगर हमें ये डालना है रिकॉर्ड के अनुसार कोई टीचर की हमने अगर अपॉइंटमेंट ज्वाइनिंग लेटर उसको दिया है तो उसको हमने विद्यालय से या उनको रिटायर्ड किया है तो वो भी कब किया है और कितने साल तक हमारे विद्यालय में रहा है, एक लेटर प्रमाण पत्र बना करके इसमें रिकॉर्ड रखना पड़ता है और उस टीचर के यहाँ पर साइन करवाने पड़ते हैं। इसके साथ एक होती है लीगल फाइल डॉक्यूमेंट की। लीगल फाइल जैसे कानूनी अगर वाद विवाद अपने विद्यालय का चल रहा हो, कोई कानून का कार्य चल रहा हो, तो हमें इस प्रकार की फाइल की आवश्यकता होती है। कई बार जरूरत पड़ जाती है, मान लीजिए कि संस्था के खिलाफ कोई थाने में एफआईआर दर्ज हो और वो डॉक्यूमेंट है कहाँ कहाँ हो, या काफ़ी सारी ऐसी समस्याएं आ जाती हैं, तो कई बार हमें कोर्ट की सहायता लेनी पड़ती है, तो वो डॉक्यूमेंट यहाँ पर हमें इस फाइल के नाम से रखने पड़ते हैं। अगले दस्तावेज की साथियों अगर अपन बात करें तो अगले दस्तावेजों में आता है स्टूडेंट फीस रिसीव्ड रजिस्टर। इस रजिस्टर के अंतर्गत प्रति कक्षा वाइज विद्यार्थियों की कितनी फीस आई है वो फीस अपन इसमें चढ़ाते हैं, जो हमारी स्कूल की ऑडिट के समय काम में आती है। और हमें इससे पता भी लग जाता है कि कौन से छात्र या छात्राओं की कितनी फीस है, कब तक वो आ गई है। ये सब सारे जो रजिस्टर और फाइल हैं आप स्टेशनरी बुक स्टोर से ले सकते हैं और वो आसानी से आप इसे डाल सकते हो।
इसके साथ बात करें अगले डॉक्यूमेंट की, तो अगला जो डॉक्यूमेंट है daily income and expense register होता है। इस रजिस्टर के अंतर्गत हमारे विद्यालय में रोजाना कितनी इनकम हुई है और कितना खर्चा हुआ है, तो इसमें दोनों ही कॉलम आते हैं। एक तरफ आता है डेली इनकम का आता है और एक तरफ आता है एक्सपेंस का यानी खर्चे का, तो दोनों अपन डाल सकते हैं। उससे हमें रोजाना पर डे के हिसाब से ये पता लग जाता है कि आज इतने विद्यार्थियों की फीस आई है और इतना विद्यालय का वो खर्चा हो गया है, तो ये भी एक आवश्यक है। साथियों अगर मान लीजिए ये जो दस्तावेज है, कई बार क्या होता है कि स्टेशनरी पर एक निर्धारित फॉर्मेट में नहीं मिलते हैं, तो आप अपने कोई भी एक बढ़िया सा रजिस्टर अपने हाथ से बनाकर डाल सकते हैं। इसके साथ अगर बात करें तो पे वाउचर बिल की है, तो पे वाउचर बिल में के अंतर्गत जो भी हमारे विद्यालय में हमने स्टाफ को सैलरी दी है तो उसको वेतन रजिस्टर में तो चढ़ाना ही चढ़ाना है। इसके साथ ही उसका एक वाउचर भी बनाना है कि इस व्यक्ति को या इस स्टाफ को, कर्मचारी को हमने इतने वेतन के रूप में दिया, तो वाउचर उसका बनाना है। इसके साथ ही हमारे विद्यालय में जो भी सामग्री आई है, कोई भी वस्तु किसी शॉप से या किसी कंपनी से आई है तो हमने उसको चेक जारी किया है या कैश जारी किया है। ज़्यादातर देखिए साथियों, अब अगर रूल की बात करें तो अपन दस हज़ार से किसी एक पार्टी को कैश नहीं दे सकते पर डे के हिसाब से, तो आप उसको चेक से भी दे सकते हो। अगर चेक से भी आ, आप किसी को पेमेंट कर रहे हो तो उसका भी आपको वाउचर बनाना है, तारीख लिखनी है, उस पार्टी का नाम लिखना है और, और उसकी कितनी राशि दी है, चेक से दी है या कैश से दी है या फिर एनएफटी की है या आरटीजीएस की है, वो सारी डिटेल इसमें हमको लिखनी पड़ती हैं। इसके साथ ही अगला आता है फिक्स स्टॉक रजिस्टर। इसको स्थायी वेतन रजिस्टर भी साथियों कहा जाता है। आपने सुना भी होगा और शायद देखा भी होगा, स्थायी स्टॉक रजिस्टर के अंतर्गत उन वस्तुओं का रिकॉर्ड होता है जो हमारे विद्यालय में हैं और स्थायी हैं, जो लंबे समय तक बनी रहेंगी। जैसे फॉर एग्जांपल की मैं बात करूं, विद्यार्थियों की जो टेबल पार्टी होते हैं वो स्थायी स्टॉक रजिस्टर के अंतर्गत आते हैं। इस स्थायी स्टॉक रजिस्टर में अपन ये जो टेबल पार्टी हैं, जो स्थायी जो वस्तुएं हैं, कौन सी शॉप से अपन लेकर आए हैं या कौन सी कंपनी से अपन लेकर आए हैं, कितनी मात्रा में लेकर आए हैं और प्रति टेबल और कुर्सी या पार्टी की कितनी कीमत है और टोटल कितनी कीमत हुई है उनकी अपन को यहाँ इसमें लिखनी पड़ती है। और ये हमारे स्कूल की ऑडिट बनाने में बहुत सहायक होती है। ठीक है, यहाँ पर अपन जो खर्चे हैं वो भी दिखाते हैं फिक्स स्टॉक रजिस्टर के अंतर्गत। अगले दस्तावेज की अगर साथियों मैं बात करूं तो अगला जो दस्तावेज है वो है unfix stock register. Unfix stock register को अस्थायी स्टॉक रजिस्टर भी बोला जाता है, जिसके अंतर्गत हमारे विद्यालय में जो अस्थायी वस्तुएं हैं जिनका समय लंबा नहीं है, यानी समय ज्यादा समय तक वो नहीं टिक पाती हैं, ऐसी वस्तुओं को अपन अस्थायी स्टॉक रजिस्टर में रखते हैं। फॉर एग्जाम्पल की बात करूं, जैसे बल्ब है, बल्ब एक अस्थायी वस्तु है क्योंकि ये कभी भी फ्यूज हो सकता है, इसलिए इसको अस्थायी स्टॉक रजिस्टर में रखा जाता है कि ये कहाँ से लेकर आए थे, किस शॉप से लेकर आए, उस शॉप का नाम लिखना पड़ता है, इसकी कितनी कीमत है एक बल्ब की वो लिखनी पड़ती है, और कितना वहां से अपन लेकर आए वो सारी डिटेल इसमें आपको लिखनी पड़ती है।
इसके साथ ही अगले डॉक्यूमेंट की मैं बात करूं तो एक आती है school audit file. School audit file का नाम आपने सुना होगा। हमारे विद्यालय के प्रति हर साल के अंतर्गत 1 अप्रैल से लेकर 31 मार्च तक स्कूल की आय व्यय का लेखा जोखा रखना पड़ता है। उससे हम अपनी सीए से करवाते हैं। तो सीए की जो चार पांच बन्ने हैं, पन्ने आते हैं जो ऑडिट के, वो इस फाइल में हर साल के हमें लगाने पड़ते हैं, जिसमें इनकम और एक्सपेंस भी होता है और ऑडिट रिपोर्ट भी होती है, बैलेंस शीट भी होती है। तो सारे हमें इस ऑडिट फाइल में रखना पड़ता है, क्योंकि इसकी जरूरत हमें जब पड़ती है जब हमारे स्कूल में कुछ निरीक्षण दल आ जाए या कभी हमें स्कूल के पीछे की आय व्यय का देखने की जरूरत पड़ जाए तो यहाँ रखनी पड़ती है। तो इसमें आप इसको रखकर अपने एक रिकॉर्ड है वो बना सकते हो। इसके अलावा अगले दस्तावेज की अगर अपन बात करें तो लेब रजिस्टर होता है साथियों। तो ये लेब जो रजिस्टर है ये उन विद्यालयों के लिए है जो उच्च माध्यमिक हैं या फिर सेकेंडरी है, नाइन्थ टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ में जो लेब हैं, फिजिक्स केमिस्ट्री जियोग्राफी अन्य जो सब्जेक्ट की हैं, तो प्रत्येक सब्जेक्ट की जो लेब है उस लेब का एक रजिस्टर होता है। उसमें उन सभी वस्तुओं और सामग्रियों का नाम लिखा जाता है कि हमारे लैब में क्या-क्या सामग्री है और कहाँ से आई है और कितनी मात्रा में अभी हमारी लैब में पड़ी है। तो इसको लैब स्टॉक रजिस्टर भी बोल सकते हैं आप, ठीक है। तो इसकी भी हमें आवश्यकता होती है। इसके साथ अगले डॉक्यूमेंट की अगर अपन बात करें साथियों तो अगला जो डॉक्यूमेंट आता है लाइब्रेरी बुक स्टॉक रजिस्टर आता है। साथियों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो और पहली बार आए तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करना। और साथियों ये सारे डॉक्यूमेंट दस्तावेजों के नाम आप मेरी वेबसाइट पर जाकर भी आसानी से देख सकते हो, जो मैं वीडियो के आगे आपको बताने वाला हूं कि कहां मेरी वेबसाइट से जाकर के आपको ये दस्तावेज हैं वो pdf में भी मिल जाएंगे और वैसे लिखित रूप में भी आपको मिल जाएंगे। मेरी वेबसाइट का नाम है W W dot RAJ GURU JI dot com. इस वेबसाइट पर जाकर आप अपनी एजुकेशन से संबंधित दस्तावेज है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो साथियों अपन बात कर रहे थे लाइब्रेरी बुक स्टॉक रजिस्टर के बारे में। आपने सुना होगा प्रत्येक विद्यालय में एक पुस्तकालय होता है और उस पुस्तकालय में बुक होती हैं अलग-अलग प्रकार की, या तो वो सब्जेक्ट की बुक हो सकती हैं, कोई कहानी या कोई नाटक की बुक हो सकती है। तो इसमें हमें ये रखना पड़ता है कि हमारे जो पुस्तकालय में है कौन सी बुक है, किस लेखक की है, कब कितनी संख्या में है, वो स्टॉक का हमें पता लग जाता है। और ये आवश्यक भी है, जब हम स्कूल की क्रमोन्नति या मान्यता के लिए आवेदन करते हैं तब हमें वे दिखानी पड़ती हैं, लैब कैपेसिटी और लाइब्रेरी कैपेसिटी हमें दिखानी पड़ती है। इसके साथ ही अगर अगले दस्तावेजों की मैं बात करूं तो अगले दस्तावेज में आता है लाइब्रेरी स्टूडेंट बुक रजिस्टर, यानी इसके अंतर्गत किस विद्यार्थी ने कौन सी बुक है वो लाइब्रेरी से ली है तो उससे हमें पता लग जाता है। और जब स्कूल का सत्र समाप्त होता है तो उस विद्यार्थी से अपन पुनः वापस वो रजिस्टर लेकर के अपने लाइब्रेरी स्टोर में रख सकते हैं। तो ये भी हमारे लिए आवश्यक है। अगर अगले दस्तावेज की बात करूं तो ये एक होता है year wise new admission file होती है।
प्रत्येक साल की एक एडमिशन फाइल होती है। एसआर के अनुसार जिन विद्यार्थियों का नया एडमिशन हुआ है तो प्रत्येक सेशन वाइज अपन उसकी फाइल हमें बनानी है। इस फाइल में हम उस सेशन के एडमिशन फॉर्म है, उस बच्चे की डॉक्यूमेंट है, पिछली क्लास की मार्कशीट है, पिछले विद्यालय की टीसी है, वो सारी हमें रखनी पड़ती है। अगर भविष्य में हमें जब जरूरत पड़ती है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की तो हम डायरेक्टली उसी सेशन की फाइल उठाएंगे, उसी एसआर नंबर की फाइल उठाएंगे, अगर किसी विद्यार्थी का हमें रिकॉर्ड देखना होता है तो ये भी हमारे लिए आवश्यक है। और अगले दस्तावेज की बात करूं तो एक आता है नोडल लेटर फाइल होती है। नोडल लेटर का मतलब ये होता है कि हमारे विद्यालय का कोई ना कोई सरकारी या गैर सरकारी जो विद्यालय वो नोडल होता है। वर्तमान समय की बात करूं तो मैं ये जो नोडल है वो गवर्नमेंट विद्यालय ही होते हैं। अब गवर्नमेंट विद्यालय से नोडल से हमारे पास जो भी सूचनाएं आती हैं वो इस फाइल में रखते हैं और हमारे विद्यालय के द्वारा नोडल को क्या क्या सूचनाएं भेजी गई हैं, जैसे परीक्षा से संबंधित हैं, पेपर लाने हैं, कितने हम पेपर लेकर आए थे, कोई खेल सामग्री के पैसे हमने बिल वहां चुकाया होगा, जो भी इंफॉर्मेशन है नोडल की वो इस फाइल में हमें रखनी पड़ती है। तो ये एक नए या पुराने विद्यालय दोनों के लिए बहुत आवश्यक फाइल होती है। इसके अलावा बात करें तो स्कूल न्यूज फाइल होती है साथियों। वैसे तो देखिए जो छोटे विद्यालय होते हैं उनकी न्यूज़ नहीं होती है, लेकिन इसकी हमें ज़रूरत है। कई बार हम अपने विद्यालय का एडवर्टाइजमेंट अपन करते हैं अखबार में, पंपलेट में किस प्रकार से करते हैं, तो हर साल जो भी पंपलेट अपन छपवाते हैं, जो भी न्यूज़ अपन देते हैं, तो उसको हमें इसमें रखना चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि पाँच साल बाद में हमें जरूरत पड़ जाए कि उस समय हमने उस पंपलेट में क्या छपाया था, तो वो भी इससे हमें पता लग सकता है। तो ये भी एक आवश्यक दस्तावेज है। इसके अलावा बात करें तो एक स्कूल बिल फाइल होती है साथियों। इसमें हमारे विद्यालय में किसी शॉप से, किसी स्टेशनरी से, किसी कंपनी से मान लीजिए हमने कुछ खरीद कर लेकर आए, अपन ने विद्यालय में जो भी वस्तु खरीद कर लेके आते हैं, एक छोटी से छोटी चौक के डिब्बे से लेकर के बड़ी से बड़ी जो सामग्री होती है उसके बिल उस कंपनी के निर्धारित फॉर्मेट में गवर्नमेंट नियमानुसार जीएसटी नंबर सहित वो बिल होने चाहिए। उन सभी बिलों को हमें इस फाइल में रखना है सेशन वाइज। जब अपन स्कूल की ऑडिट बनाते हैं लास्ट के ईयर में, अंत में, तो अंत के अंदर हमें इस बिलों की आवश्यकता होती है, क्योंकि इससे हमारे विद्यालय का जो एक्सपेंस है वो दिखाया जाता है और उनका पक्का बिल हमारे पास होना भी चाहिए। तो ये स्कूल की ऑडिट के लिए एक महत्वपूर्ण दस्तावेज है साथियों। तो जो भी हमारे विद्यालय में बिल आते हैं तो आप अलग सेशन के अनुसार, क्योंकि एक अप्रैल से लेकर इकतीस मार्च तक का वित्तीय वर्ष होता है, तो वो सारे दस्तावेज आप इसमें रख सकते हैं। इसके साथ बात करें तो एक ऑर्डर रजिस्टर होता है, ये हमारे विद्यालय के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रजिस्टर होता है साथियों। जब भी हमारे विद्यालय में कोई अवकाश होता है या कोई परीक्षा आयोजित होती है या कोई उत्सव हमारे विद्यालय में होता है, तो सारे आदेश हैं गवर्नमेंट नियम के अनुसार हमें इस आदेश पंजिका भी बोलते हैं इसे, या ऑर्डर रजिस्टर भी बोलते हैं इसे। इस आदेश पंजिका में हमें लिखने पड़ते हैं, जिससे हमारे सभी स्टाफ का उसमें सिग्नेचर करवाया जाता है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए होली की छुट्टी है, तो होली की छुट्टियों से दो दिन पहले या पांच दिन पहले अपन सभी जो विद्यालय में कर्मचारी और विद्यार्थी उनको सूचित किया जाता है कि फलानी तारीख से लेकर फलानी तारीख तक अपने विद्यालय का अवकाश रहेगा। तो इसको एक आदेश पंजिका कहते हैं, और जिसमें प्रिंसिपल के हस्ताक्षर और मोहर होती है और बाकी सभी अन्य कर्मचारियों के हस्ताक्षर होते हैं। इसके अलावा बात करें तो एक आती है बोर्ड फाइल आती है साथियों, जो विद्यालय सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी लेवल के होते हैं, तो बोर्ड से हमारे पास जो भी हम डॉक्यूमेंट हमारे पास आए हैं और जो हमने भेजा है उसको डिस्पैच या रिसीव्ड में उसको रखते हैं। देखिए साथियों, डॉक्यूमेंट जो बोर्ड से हमें प्राप्त होते हैं बोर्ड फॉर्म के लिए, कई बार हमने बोर्ड के साथ पत्राचार भी करने की आवश्यकता हो जाती है और बोर्ड भी हमें कई लेटर है वो भेजता है मान्यताओं से संबंधित, या कोई रिकॉर्ड में अगर कोई गलती है तो उसकी सूचना हमें बोर्ड लिखित में लेटर के द्वारा दी जाती है। तो यहाँ हमें इस फाइल को भी रखना है, इसको बोर्ड डॉक्यूमेंट फाइल के नाम से आपको अलग रखना है। एक साथियों, मैं यहाँ जो मुझे पहले बताना चाहिए था लेकिन अब भी मैं बता देता हूँ। देखिए, कुछ यहाँ मैं फाइलों की बात कर रहा हूँ और कुछ रजिस्टर की यहाँ बात कर रहा हूँ और कुछ प्रपत्रों की मैं यहाँ बात कर रहा हूँ। अगर अगले दस्तावेज की बात करें तो साथियों, अगला जो दस्तावेज है वो है board exam student form file. ये हमें फाइल रखनी है, सेशन वाइज हर ईयर की रखनी है। मान लीजिए कक्षा 10 या 12 के विद्यार्थियों के हमने बोर्ड फॉर्म भरे तो उसका एक बोर्ड फॉर्म तो हम बोर्ड में भेज ही देते हैं डॉक्यूमेंट के साथ, बाकी एक जो फॉर्म की प्रतिलिपि हमारे रिकॉर्ड में रखने की चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि जैसे एक समय सीमा के बाद बोर्ड अपनी वेबसाइट से है वो फॉर्म का लिंक है वो हटा लेता है, लेकिन कभी हमें जरूरत पड़ जाती है कई बार। मान लीजिए गलती से बच्चे के नाम में संशोधन करवाना है या गलती रह गई हो, शुरुआत में पता नहीं लगता है, और हमारे रिकॉर्ड के लिए बहुत जरूरी है कि उस समय हमने इतने बच्चों का बोर्ड फॉर्म है वो भरा था, तो इसमें सभी चेक लिस्ट जो होती है और फॉर्म जो लिस्ट होती है वो सारी की सारी इस फाइल में हमें रखनी पड़ती है। तो आप ये अलग से नाम board exam student form year wise आपको बनानी है। अगर इसके साथ अगर बात करें साथियों अगले दस्तावेज की, तो अगले दस्तावेजों में आता है school home exam file. School home exam file की अगर बात करें, स्थानीय जो एग्जाम होती है अपने जो लोकल जो क्लास होती है विदाउट बोर्ड वाली, कक्षा एक छः लेकर एक तीन चार छः सात नौ और ग्यारह के, तो उसकी फाइल भी हमें रखनी पड़ती है। इसमें जो दस्तावेज रख सकते हैं, जैसे टाइम टेबल होता है विभाग के द्वारा जो एग्जाम से संबंधित निर्देश आते हैं और नोडल के द्वारा जो निर्देश आते हैं एग्जाम से संबंधित, वो डॉक्यूमेंट आप इस फाइल में रख सकते हो और ये बहुत जरूरी है, हमें चाहिए भी इस प्रकार की फाइल। इसके अलावा बात करें तो टीचर एग्जाम ड्यूटी रजिस्टर होता है। ये जैसे बच्चों की स्थानीय या बोर्ड परीक्षाएं अगर हमारे यहाँ चल रही हैं, बोर्ड का हमारे पास सेंटर है या फिर स्थानीय एग्जाम चल रही हैं, तो एक वीक्षक ड्यूटी रजिस्टर होता है जिसमें हम प्रत्येक जो स्टाफ कर्मचारी हैं, जो टीचर हैं, कौन से कमरे में ड्यूटी लगी है, कितने बजे तक लगी है, कौन सी पारी में लगी है, तो वहाँ उसकी एक जरूरत पड़ती है। तो ये भी हमारे लिए एग्जाम से संबंधित एक महत्वपूर्ण दस्तावेज है। इसके अलावा बात करें तो exam paper received and dispatch register होता है। साथियों, जब हमारे स्थानीय एग्जाम होती है तो वहाँ एक नियम के अनुसार हमें जो बोर्ड से या फिर नोडल से जिला समान परीक्षा से पेपर हैं वो प्राप्त होते हैं निश्चित संख्या में, तो उस रजिस्टर में हमें ये रखना पड़ता है कि आज इस विषय के हमें इतने तो जो पेपर हैं वो प्राप्त हुए, इतने पेपर बच्चों को बांट दिए, इतने हमारे पास शेष बच गए। तो ये रिकॉर्ड हमें मेंशन रखना पड़ता है, क्योंकि जब हमारी अर्धवार्षिक परीक्षा या वार्षिक परीक्षा चल रही होती है और शिक्षा विभाग के जो नुमाइंदे होते हैं, निरीक्षण दल आ जाता है जाँच करने के लिए, तो तब सबसे पहले आकर वो ये देखते हैं कि भाई आपकी जो पेपर लिस्ट है वो दिखाओ कि कितने पेपर आपको प्राप्त हुए और कितने बजे आपको प्राप्त हुए, कितने आपने बांट दिए, कितने आपके रिकॉर्ड में तो यहाँ हमें रखना पड़ता है। साथियों, अगर इसके बारे में आपको नहीं पता है एग्जाम का रिकॉर्ड के बारे में तो आप मुझे कमेंट करेंगे तो इसके लिए भी मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा कि हमें कैसा फॉर्मेट चाहिए और किन बातों को और विशेष ध्यान रखना चाहिए। अगर आप किसी स्टेशनरी पर जाओगे तो ये रजिस्टर मिल जाएगा, उसमें निर्धारित कॉलम होते हैं और कॉलम को देखकर आप आसानी से समझ जाओगे कौन से कॉलम में क्या हमें रखना है। इसके बात करें तो अगला जो दस्तावेज है वो exam answer copy dispatch register होता है। जैसे विद्यार्थियों की एग्जाम हो गई जिस विषय की और विषय अध्यापक को हमने आंसर बुक दे दी तो उसमें रिकॉर्ड चढ़ाना पड़ता है कि किस विषय अध्यापक को हमने कौन सी क्लास की कितनी कॉपियां दी हैं और कब तक ये वापस आने वाले हैं, उसमें वो डेट वगैरह वगैरह सब उसमें रखना पड़ता है। तो ये रजिस्टर भी हमारे लिए महत्वपूर्ण है। अगले दस्तावेज की बात करें तो एक आता है स्टूडेंट अटेंडेंस शीट। ये देखिए साथियों, यहाँ ध्यान रखियो, एक क्लास स्टूडेंट रजिस्टर आता है और एक स्टूडेंट अटेंडेंस शीट आती है। अब देखिए साथियों, जब हमारे विद्यालय में वार्षिक या अर्धवार्षिक परीक्षाएं चल रही होती हैं तो उस समय हमें विद्यार्थियों की जो अटेंडेंस है अपन रजिस्टर में नहीं लगाते हैं, केवल और केवल एग्जाम की जो अटेंडेंस शीट होती है उस शीट में हमें भरनी पड़ती है रोजाना उसके साथ। तो ये अटेंडेंस शीट होती है, एक लंबी होती है और चौड़ी होती है, तो ये आप स्टेशनरी से आप ला सकते हो। तो ये जब एग्जाम चल रही होती है तो एग्जाम के दौरान बच्चों की अटेंडेंस और एब्सेंट इसी शीट में हमें लगाने पड़ते हैं। इसके साथ ही एक होती है स्टूडेंट एब्सेंट रजिस्टर और शीट होती है जो एग्जाम के समय हमें जरूरत होती है। एक तो होता है एब्सेंट रजिस्टर और एक होती है एब्सेंट शीट। तो ये दोनों ही हमें एग्जाम के दौरान चाहिए। इसमें जो बच्चे एग्जाम में नहीं बैठे हैं उनके रोल नंबर लिख करके उसको अपन एब्सेंट दर्शाते हैं और ये रिकॉर्ड हमें रखना बहुत जरूरी है। ये हमारी स्कूल की सुरक्षा से संबंधित है। मान लीजिए किसी बच्चा एग्जाम में नहीं आया और हो सकता है कि गार्जियन ने जाके शिक्षा विभाग में शिकायत कर दी कि हमने नहीं बच्चे को बैठाया था या फिर भेजा था, तो हम दिखा सकते हैं कि सर फलाने दिन ये बच्चा है एब्सेंट था इसलिए हम इसको पास नहीं कर पाए। हालांकि ऐसा हमें नहीं करना चाहिए, बच्चे के भविष्य के साथ हमें खिलवाड़ नहीं करना चाहिए। अगला दस्तावेज की बात करें तो अगले दस्तावेज में स्टूडेंट रिजल्ट रजिस्टर और लोकल या बोर्ड एग्जाम का एक रजिस्टर होता है, जिसके अंतर्गत हम स्थानीय कक्षाओं के सभी विषयों का जो नंबर हैं वो चढ़ाने पड़ते हैं और जो बोर्ड एग्जाम है दसवीं और बारहवीं उन बच्चों के भी एक अपन स्टूडेंट रिजल्ट का जो रजिस्टर होता है वो बनाना पड़ता है। उसमें सभी विषयों के रिजल्ट, वैसे देखिए हम एक्सेल शीट में भी बनाते हैं आजकल, अगर अपन एक्सेल शीट सॉफ्टवेयर में बनाते हैं तो इसकी जरूरत नहीं होती, लेकिन बोर्ड वाले जो बच्चों की उसकी अपन एक्सेल शीट नहीं बनाते हैं। तो मेरी आपसे यही राय है कि इस रजिस्टर के अंतर्गत आप जो बोर्ड परीक्षाएं दे रहे हैं बच्चे और विद्यालय के द्वारा अर्धवार्षिक में कितने नंबर भेजे गए और बोर्ड के द्वारा जब उनका परिणाम आ जाता है उसके बाद ये रजिस्टर है वो तैयार किया जाता है। और जो एक्सेल शीट में हम जो लोकल या स्थानीय कक्षाओं का रिजल्ट तैयार कर रहे हैं तो उसकी एक कॉपी अपने पास भी इस प्रकार की फाइल में रखने की आवश्यकता है, तो वो भी आप बना लीजिएगा। इसके साथ अगले दस्तावेज की बात करें तो अगला जो दस्तावेज आता है वो है स्टूडेंट एडमिट कार्ड और मार्कशीट डिस्ट्रीब्यूटर रजिस्टर होता है। इस रजिस्टर के अंतर्गत हमने समय समय पर विद्यालयों को स्थानीय बोर्ड कक्षाओं के लिए जो भी एडमिशन या प्रवेश कार्ड उनको वितरित किए हैं उनके नाम और तारीख है वो हस्ताक्षर करवाते हैं। तो ये स्टूडेंट एडमिट कार्ड और मार्कशीट डिस्ट्रीब्यूट रजिस्टर हमारे पास होना चाहिए, बहुत जरूरी है। इसके साथ अगले दस्तावेजों की अपन बात करें तो साथियों अगले दस्तावेज में आता है स्टूडेंट टीसी इश्यू रजिस्टर। आपने किसी विद्यालय या कोई भी विद्यालय है बच्चों की विद्यार्थियों की टीसी जरूर इश्यू करता होगा, तो हमें ये अलग से एक रजिस्टर है डालना है जिसके अंतर्गत हमें विद्यालय के जो बच्चा है या विद्यार्थी है जिसकी टीसी हमने जारी की है उस विद्यार्थी का नाम, कब उसकी जारी की है, विद्यालय छोड़ने का क्या कारण है और जो टीसी कौन ले गया है उसके हस्ताक्षर बच्चे या अभिभावक कोई भी हो सकता है। तो इस प्रकार के ये रजिस्टर है, टीसी इश्यू रजिस्टर होता है। मान लीजिए इसको आपको स्टेशनरी पर नहीं मिला तो आप अपने स्तर पर लोकल रजिस्टर लेकर के कॉलम बनाकर ये रजिस्टर है वो डाल सकते हो। ये तो साथियों ये तो थी सामान्य जो दस्तावेज अपने एक विद्यालय में हमें आवश्यक होती है। अब मैं बात करता हूं, अगर आपको ये दस्तावेज चाहिए तो आप मेरी वेबसाइट पर चाहिए। तो साथियों अगर ये बातें आपको अच्छी लगी, ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करें। यदि पहली बार चैनल पर आए हो और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने सभी स्कूल साथियों में वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा। यदि आपको कोई समस्या है, फिर भी आपके कोई सवाल जवाब है तो आप मुझे कमेंट जरूर कीजिएगा। साथियों मैं आपको मेरी वेबसाइट पर लेकर चलता हूं और वहां से आपको अभी जिस जितने भी अपने दस्तावेजों की हमने बात की है वो मैं दिखा देता हूं आपको कि वो दस्तावेज आपको मिल जाएंगे। वहां से आप pdf फाइल में भी इसे डाउनलोड कर सकते हो और दस्तावेजों के बारे में विस्तार से भी आप पढ़ सकते हो। तो चलिए मैं आपको मेरी वेबसाइट पर लेकर चलता हूं। सबसे पहले आप कोई भी एक ब्राउजर है वो ओपन कर लीजिएगा और उस ब्राउजर में आपको लिखना है W W dot RAJ GURU JI dot com. देखिए शायद जैसे साथियों ये आपने W W dot RAJ GURU JI dot com लगाओगे तो इस प्रकार की वेबसाइट आपके सामने है वो ओपन हो जाएगी। इसको ओपन होने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ प्राइवेट स्कूल लिखा हुआ है। देखिए साथियों लेफ्ट साइड में प्राइवेट स्कूल लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक करना है और इस पर जैसे आप क्लिक कर दोगे तो आपके सामने एक ऐसा पेज ओपन हो जाएगा और इस पेज में यहाँ देखिए सबसे ऊपर लिखा विद्यालय में काम में आने वाले उपयोगी दस्तावेज, तो इस पर आपको क्लिक करना और इस पर क्लिक करते ही आपके सामने ऐसा जो पेज है वो ओपन हो जाएगा। यहाँ मैंने एक पूरी पोस्ट इन स्कूल के जो दस्तावेज हैं उनके बारे में मैंने लिख रखा है। आप इस पोस्ट को आराम से पढ़िएगा, इन दस्तावेजों के बारे में जानिएगा कि ये दस्तावेज कौन कौन से हैं। मैंने यहाँ एक लिस्ट है पूरी तैयार कर दी है, आप देख सकते हो। इसके साथ ही अगर आपको ये दस्तावेजों की pdf फाइल अगर चाहिए तो आप यहाँ से जाकर के डाउनलोड भी इसे कर सकते हो और आपके पास pdf फाइल है वो डाउनलोड हो जाएगी। इसके साथ ही साथियों मैं आपको और ये कहना चाहूँगा, इस वेबसाइट पर आपको एजुकेशन से जुड़ी ही हर प्रकार की जो जानकारी है वो समय समय पर मिलते रहेगी। यहाँ पर जो भी स्कूल से संबंधित दस्तावेज होते हैं, गवर्नमेंट ऑर्डर्स या आदेश जो होते हैं, शिक्षा से संबंधित, विद्यार्थी से संबंधित, प्रतियोगिता से संबंधित और सरकारी योजनाओं से संबंधित हर प्रकार की इंफॉर्मेशन आपको इस वेबसाइट पर मिल जाएगी। क्योंकि इस वेबसाइट पर मैं समय समय पर आपको इस प्रकार की जो पोस्ट हैं वो डालता रहता हूं, संबंधित दस्तावेज अपलोड करता रहता हूं। ये मेरी वेबसाइट है और बोर्ड के नियम नियम आपको सब इस वेबसाइट पर मिल जाएगा। तो इस वेबसाइट के साथ आप समय समय पर अपडेट रहते रहेगा। यदि किसी कारण इस वेबसाइट के अंतर्गत आपको कोई एरर आता है, आपको कोई असुविधा होती है, तो आप नीचे जाकर के आप मुझे सेंड जो इंक्वायरी है वो भी कर सकते हो। अगर यहाँ से मैसेज एरर आता है तो यहाँ देखिए, यहाँ राइट लेफ्ट साइड के अंतर्गत ऑनलाइन चार्ट की व्यवस्था भी इस वेबसाइट पर, तो यहाँ पर मुझे ऑफलाइन कमेंट करोगे तो मेरे पास मेल आ जाएगी। इसके बाद भी अगर आपको समस्या आ रही है तो आप डायरेक्टली मुझे मेल कर सकते हो और मेरी जो मेल है आपको यहाँ सबसे ऊपर, जैसे यहाँ एक ये जो नाम आ रहा है देखिए, RAJ GURU JI वेबसाइट पर आपका स्वागत है। देखिए साथियों, यहाँ मैंने एक जो मेल है वो लिख रखी है। इस मेल पर आप कर सकते हो help at RAJ GURU ji dot com पर, ठीक है। इस मेल के ऊपर आप मुझे मेल करना, आप संबंधित कोई समस्या है तो आपको मैं बिल्कुल आपकी हेल्प करने की कोशिश करूंगा। और वैसे आप वीडियो के नीचे जरूर कमेंट करना आप कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। और साथियों मैं चलो मेरे चैनल के बारे में आपको दिखा देता हूं। देखिए ये मेरा चैनल है, यहाँ पर संबंधित विद्यालय से संबंधित जितने भी वीडियो हैं आपको मिल जाएंगे, क्योंकि इस चैनल पर आपको मैं समय समय पर इस प्रकार के वीडियो उपलब्ध करवाता रहता हूं। चैनल का नाम है Raj school help YouTube channel. तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूं जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, और अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। तो मेरी तरफ से तो ये आपको कुछ सामान्य बातें थी। तो साथियों ये तो थे एक सामान्य स्कूल में जो दस्तावेज हैं काम में आते हैं उनके बारे में मैंने आपको बताया। मैं उम्मीद करता हूं शायद आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। और साथियों मुझे बताना कि मैंने अभी जो दस्तावेज आपको बताए हैं उनमें से कौन से दस्तावेज आपके विद्यालय में नहीं थे और इस वीडियो के माध्यम से आपने कुछ जाना कि ये दस्तावेज होना चाहिए। इसके बाद भी अगर आपके कोई क्वेश्चन है, सवाल जवाब है, तो आप मुझे कमेंट जरूर कीजिएगा, मैं आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करूंगा। देखिए साथियों उम्मीद करता हूं कि जानकारी आपको जरूर पसंद आई होगी। इसके अलावा अगर बात करें जो भी दस्तावेज मैंने इस वीडियो में बताए हैं, इसके अलावा आप अपनी आवश्यकता के अनुसार दस्तावेज हैं वो रख सकते हो, फाइल हैं आप बना सकते हो अपनी आवश्यकता के अनुसार, क्योंकि एक रिकॉर्ड वो चीज होती है जिसमें हर चीज छुपी हुई होती है, जिसमें सुरक्षित होती है, एक लंबे समय तक हमें आवश्यकता होती है। हो सकता है कि कुछ फाइलें ऐसी होती हैं जो अपने एक अलग पहचान होती है उनकी और एक समय सीमा और एक आवश्यकता के अनुसार हमें उनकी जरूरत होती है। तो आप, मेरी तो ये राय है कि कुछ ऐसी फाइलें आप अपनी आवश्यकता के अनुसार रख सकते हो, बना सकते हो, क्योंकि वीडियो में मैंने केवल जो गवर्नमेंट रूल और नियमों के अनुसार जो दस्तावेज एक विद्यालय में होने चाहिए उन्हीं के बारे में बताया है। तो आप अपनी आवश्यकता के अनुसार और भी दस्तावेज डाल सकते हैं। तो साथियों, मुझे कमेंट में जरूर बताना कि ये वीडियो आपको कैसा लगा और अपने स्कूल साथियों में इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हो और वीडियो को पहली बार देख रहे हो और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो साथियों एक इसको जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर केवल और केवल स्कूलों और एजुकेशन से जुड़ी ही जानकारी समय समय पर आपको मिलती रहेगी। हाँ, साथ में एक बात और कहूंगा, बेल आइकन को जरूर दबाना, क्योंकि बेल आइकन दबाने से मेरे आने वाले जो भविष्य में वीडियो उनका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाता है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं जानकारी आपको पसंद आई होगी और पसंद आई है तो वीडियो को अपने स्कूल साथियों में जरूर शेयर कीजिएगा। Thank you, धन्यवाद।